Hello guys, welcome back to my channel. तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि एक एनिमेटेड साइन अप और साइन इन फॉर्म कैसे बनाएं। तो आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे मैं जैसे लॉगिन बटन पे क्लिक करूँगा तो ये जो पेज है यहाँ पे शिफ्ट हो गया, मीन्स एनिमेट हो गया। जैसे मैं साइन अप पेज पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे वो शिफ्ट हो गया। अभी आप गौर से देखना, मैं जैसे लॉगिन बटन पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पे लॉगिन आ चुका है, ईमेल आईडी और पासवर्ड आ रहा है, ठीक है। और जैसे साइन अप में क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फुल नेम, ईमेल आईडी और पासवर्ड पूछ रहे हैं। तो ठीक है, यही हम आज करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ज़्यादा मीन्स ज़्यादा टफ नहीं है, ठीक है। मैं आपको एकदम सिंपल तरीके से बता दूंगा कि मैंने कैसे इसको बनाया। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, मैंने तो इंडेक्स डॉट HTML का एक फाइल क्रिएट किया, मैंने ऑलरेडी Coding करके रख दिया। अभी ये क्या बताऊँ, मैं सीधा आपको Coding एक्सप्लेन कर लेता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे HTML का टैग ओपन किया, ठीक है। उसके अंदर मैंने हेड टैग ओपन किया और यहाँ पे मैंने स्टाइल डॉट CSS जो फाइल है वो यहाँ पे लिंक कर दिया। और जो भी मैंने एक जेक्वेरी लिया था, ये आपको डब्ल्यू थ्री स्कूल से भी मिल जाएगा ये लिंक। जो भी जेक्वेरी का tutorial है उसमें जाओगे तो आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। या फिर आप डाउनलोड कर सकते हो इसको, ठीक है। कैसे डाउनलोड करना है आपको, आपको jQuery, J Q U E R Y, jQuery में जाना है। आपको फर्स्ट ये रिजल्ट में ये आपको दिख जाएगा, फर्स्ट वाला जो लिंक है जेक्वेरी पे क्लिक करना है। अभी आप देख सकते हो यहाँ पे जो डाउनलोड जेक्वेरी है इस पे आपको क्लिक करना है। आफ्टर that आपको क्या करना होगा, अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड के लिए कितने सारे ऑप्शन मिल गए हैं, ठीक है। jQuery uncompressed development jQuery, आप ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगा, यहाँ से आपको डाउनलोड कर देना है, ठीक है। अभी मेरा ये jQuery one point ten point two min dot J S, ठीक है, ये वाला है मेरा। मैं Source Code पे आपको सारी चीज़ें अवेलेबल कर दूंगा। अगर आपको इसका Source Code चाहिए तो मुझे इंस्टाग्राम में ज़रूर से फॉलो करना। मैं लिंक, मेरा जो लिंक है इंस्टाग्राम का और डिस्क्रिप्शन बॉक्स, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहीं से आपको मुझे फॉलो करना है और मुझे मैसेज कर देना प्यारा सा, मैं आपको ये जो इसका जो Source Code है आपको मैं सेंड कर दूंगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी यहाँ पे देख सकते हो मैंने तीनों जो भी स्क्रिप्ट और स्टाइल CSS फाइल था वो सारी यहाँ पे मैंने लिंक कर दिया है। अब मैंने बॉडी में क्या किया, एक डिव क्रिएट किया जिसका आईडी दिया मैंने बॉक्स, और उसके अंदर मैंने और एक डिव क्रिएट किया डिव मेन, ओके। उसके अंदर एक लॉग और एक डिव क्रिएट किया जिसका आईडी दिया था login form, उसके अंदर लॉगिन है और इनपुट टाइप मैंने दे दिया ईमेल आईडी और इनपुट टाइप पासवर्ड और एक बटन दे दिया। वैसे ही मैंने एक साइन अप फॉर्म भी क्रिएट किया जिसके अंदर इनपुट टाइप दे दिया मैंने, हेडिंग दे दिया, मीन्स यहाँ पे देख सकते हो full name, email ID, password और साइन अप का एक बटन दे दिया, ठीक है, सिंपल सा। और उसके नीचे मैंने दे दिया have an account, dot have an, don't have an account और लॉगिन और साइन अप का बटन जो था ये दोनों, ये, ये जो बटन है ये दे दिया, और डोंट हैव एन अकाउंट और ये वाला, इसको यहाँ पे शिफ्ट करता हूँ और ये हैव एन अकाउंट, ठीक है।
बस इतना ही सा, इतना सही था दोस्तों इसके अंदर HTML में। अब हम style dot C S S में जाएंगे। यहाँ पे मैंने बॉडी बैकग्राउंड कलर दे दिया है, मार्जिन बॉडी के अंदर मार्जिन को 0 पिक्सल दे दिया है, हमें कोई भी मार्जिन नहीं चाहिए, पेडिंग नहीं चाहिए, ठीक है। और बैकग्राउंड कलर मैंने दे दिया ये वाला, जैसे कि आप देख सकते हो ये हमारा बैकग्राउंड कलर। अगर मैं चेंज करता हूँ तो आप देख सकते हो मैं इसको चेंज करता हूँ, ठीक है, आपके सामने L I N E A R, okay, मैं बैकग्राउंड देख के लीनियर बैकग्राउंड लेता हूँ, ठीक है, L I N E A R linear gradient. इसके अंदर मैं एक blue B L U E blue और एक लेता हूँ ब्लू, और यहाँ से मैं इसका कलर चेंज करता हूँ, ठीक है, लाइट कलर लेता हूँ और ये इसका मैं ये वाला कलर लेता हूँ थोड़ा। अब चलो देख के देखते कैसा दिख रहा है इसका बैकग्राउंड। ऑसम, तो अच्छा दिख रहा रहेगा आपको। एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा डार्क कर लेता हूँ और इसका कलर को थोड़ा सा डार्क कर लेता हूँ यहाँ से, ठीक है। अब इसको सेव करता हूँ तो आप दिख रहा है ना ऑसम। तो चलिए अभी आ, ये हो गया। और बॉक्स जो ये हमारा बॉक्स है, ठीक है, ये वाला डिव है जिसको जो मैंने आईडी दिया था बॉक्स, ठीक है, ये आपको दिखा देता हूँ मैं HTML में जाके। यहाँ पे देख सकते हो डिव आईडी मेन बॉक्स, तो यही सॉरी ये वाला हमारा डिव आईडी बॉक्स, इसके अंदर ही सारी चीज़ें आने वाले, ठीक है। ओके, आप कहाँ पे गए, okay style dot C S S, इसका मैंने हाइट दे दिया 200, आप चाहे तो आपके हिसाब से दे सकते हो, मैंने 300 दे दिया। हाइट वगैरह विड्थ मैं 200 ही रहने देता हूँ, बहुत ज़्यादा हो जाएगा। ओके, और विड्थ मैंने दे दिया, बैकग्राउंड कलर मैंने यही दे दिया, आप चाहे तो इसको चेंज भी कर सकते हो। तो चलिए इसको भी चेंज करते हैं, ग्रेडियंट कलर देते हैं, ठीक है, देखते कैसा दिखता है। L L I N E A R linear gradient. इसके अंदर मैं जाके क्या करता हूँ, पहले एक कलर देता हूँ, ब्लैक टाइप का ही देता हूँ, black B L A C K black, और एक देता हूँ फिर से black B L A C K. अभी मैं यहाँ से उसको चेंज करता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा ग्रेइश कलर लेता हूँ। ओके चलो इतना इतना काफ़ी है। और ये ब्लैक को थोड़ा सा, इसको भी एकदम डार्क नहीं रखते, थोड़ा सा ऐसा ही कर लेता हूँ, ठीक है, डन। अब देखते हैं, तो भी देख सकते हो अच्छा दिख रहा है, लेकिन कलर कम कलर कॉम्बिनेशन ठीक नहीं लग रहा है। तो जो पहले था वही ठीक था कि एक काम करते हैं, यहाँ पे भी वैसे टाइप का कुछ कलर लेते जो इसको मैच होगा। ओके, और यहाँ पे हम दे देंगे वाइट कलर, लेट्स सी कैसे दिखता है। ओके, अच्छा नहीं दिख रहा है, <laughs> चलो जो पहले था वही रहने दो, ठीक है, वो आप कर सकते हो कलर कॉम्बिनेशन आपके हिसाब से जैसा चाहिए।
ओके चलो ये ठीक लग रहा है, हाँ ये ठीक लग रहा है, मैचिंग भी हो रहा था कलर। ओके अभी हम क्या करेंगे, और टॉप 50% दे दिया, लेफ्ट 50% मीन्स ये जो टॉप है इसका 50% दिया और लेफ्ट का 50% ये है। अभी हमने क्या किया, पोजीशन दे दिया एब्सोल्यूट और ट्रांसफॉर्म ट्रांसलेट। ओके अब यहाँ पे देख सकते हो मेन में मैंने हाइट दे दिया उसका, ये मेन हमारा ये है, ठीक है, ये वाला पेज हाइट विड्थ दे दिया, उसका जो बैकग्राउंड कलर है वो भी दे दिया। आप चाहे तो आपके हिसाब से रख सकते हो या फिर आप इमेज भी दे सकते हो, बट इमेज नहीं देना अभी, इतना ही रहने दो। और सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे दे दिया है। और login form sign up form का ही पोजीशन एब्सोल्यूट ट्रांसफॉर्म दिया है, एनिमेट, ये एनिमेट करने के लिए, ठीक है। जेड इंडेक्स दिया है nine nine nine। Translate, translate means इसको यहाँ से जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देख सकते हो ये शिफ्ट हो गया, इसी को ट्रांसलेट, ठीक है। और लेकिन एनिमेशन भी हमने यूज़ किया, एनिमेशन भी यूज़ किया जेक्वेरी से, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। और sign up form, login form सारे मैंने C S S, C S S वगैरह ही है, आप देख सकते हो, ठीक है। आपको मैंने अगर आपको बता दिया कि Source Code मिल रहा है तो सीधा Source Code के लिए मत भागिए, पहले देख लीजिए। तो मैं आपको थोड़ा सारी चीज़ें बता दूंगा कि मैंने कहाँ पे कैसे यूज़ किया सारी चीज़ें, ठीक है, ताकि अगर आप डाउनलोड करने का तो आपको कुछ प्रॉब्लम ना आए। ओके, सारी चीज़ें मैंने कर दिया यहाँ पे, लॉगिन बटन ओवर इफेक्ट भी दे दिया उसको, और login message, sign up message, सारी चीज़ें मैंने कर दिया यहाँ पे, देख सकते हो सारे मैंने आईडी वगैरह भी यूज़ किए, ठीक है। Login message, sign up message, ये दोनों को हमें क्या, एक यहाँ पे शिफ्ट करना है, एक यहाँ पे शिफ्ट करना है, तो उसके लिए भी हमने लिखा है, देख सकते हो आप यहाँ पे स्टाइल में ये दोनों को फॉन्ट फैमिली दे दिया है, टॉप इतना दे दिया, लेफ्ट इतना, ट्रांसलेट के हिसाब से वो जेड इंडेक्स वन दे दिया। Sign up for message left twenty five percent, ये साइन अप जो मैसेज है इसको 25% यहाँ पे किया है, और उस, और ये लॉगिन पेज थोड़ा सा शिफ्ट किया दोनों को। ओके, तो आपको Coding आपको करोगे, मीन्स Source Code दे दूंगा तो आप देख के और अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो। और मेन डॉट जे एस में तो सारे जेक्वेरी मैंने यही यूज़ किया, आप देख सकते हो साइन अप बटन का मैंने मेन जो है हमारा, ये हम मेन हम लोग हमारा जो आईडी था इसका आईडी था, ठीक है। इसको ही हमें हिलाना, मीन्स हिलाना मतलब यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ शिफ्ट करना, ठीक है। Main animate left 22.5% 400, animate left 30% means जैसे हम क्लिक करेंगे उसके हिसाब से वो शिफ्ट होते रहेगा, ठीक है। लाइक that Only. ये भी login form C S S visibility hidden, login form animate left 25% like that. ये हो गया साइन अप बटन के लिए मैंने यहाँ पे पूरा एनिमेशन के यूज़ किया है, और ये लॉगिन बटन के लिए, ठीक है।
तो आई होप आप सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अभी इसमें क्या डाउट रहेगा, मैं आपको Source Code दे दूंगा, उसी में जाके आप वो यूज़ करके आप ट्राई करो खुद से बनाना, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching my video. अगर पसंद लगे तो ज़रूर से लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। तो अपना ख्याल रखिए और सीखते रहिए web design. और मैं अपने इस चैनल पे मैंने एंगुलर पे ट्यूटोरियल्स बनाना स्टार्ट किया है, ऑलमोस्ट कंप्लीट भी होने वाला है, और नोड जेएस पे भी मैंने स्टार्ट कर दिया, वो भी ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाला है। तो ज़रूर से अगर आपको इंटरेस्ट है एंगुलर सीखने में, नोड जेएस सीखने में, जैसे कि आपको पता है कि आज के मार्केट में ये दोनों बहुत हाई पे चल रहे हैं, अगर आपको सीखना है तो ज़रूर से जाके अ, मैंने, मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा लिंक्स, ठीक है। वहाँ पे जाके आप ज-, ज़रूर से सीख लीजिए और सब्सक्राइब लाइक कमेंट शेयर कर जी-, कर दीजिए। अगर आपको कोई, किसी फ्रेंड को सेंड करना है तो उसको भी आप भेज सकते हो, तो उसमें मेरी हेल्प हो जाएगी और उनकी भी हेल्प हो जाएगी। मुझे मेरी हेल्प होगी कि मुझे सब्सक्राइबर्स व्यूज़ थोड़े मिलेंगे और उसकी हेल्प हो जाएगी कि उसको सीखने का मिल जाएगा, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching my video. Bye bye and take care.